फ्रेंड्स, आज हम करते हैं difference between distance and displacement. ठीक है, अब देखो आपको पता है कि distance क्या होती है आपकी। The distance is defined as the actual path covered by an object is called distance. ठीक है, तो distance में एक क्या आ जाएगा, it is the actual path covered by the object in the given time. ठीक है, ये क्या किसमें आ गया आपका, distance में। फिर इसके बाद आता है आपके पास displacement. Displacement क्या होती है आपके पास, it is the shortest path covered by the object in the given time. आपको पता है displacement क्या होती है आपकी, displacement होती है shortest path covered by the object is called displacement. ठीक है, जो आपके पास distance होती है ना, वो क्या होती है आपके पास, स्केलर क्वांटिटी होती है। ठीक है, और आपको पता है कि स्केलर क्वांटिटी आपकी क्या होती है, scalar quantity are those physical quantity which have only magnitude but not direction are called scalar quantity. ठीक है, लेकिन जो आपका displacement होता है वो क्या होता है आपका, वेक्टर क्वांटिटी होती है। It is a vector quantity. ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी होती है displacement. ठीक है, आपको पता है कि वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, those physical quantity which have both magnitude and direction are called vector quantity. अब देखो मैग्नीट्यूड आपको पता है मैग्नीट्यूड क्या होता है आपका, मैग्नीट्यूड होता है मेजरमेंट, मतलब आपको कोई भी चीज़ क्या करनी है, मेजर करनी है, वो क्या हो गया मैग्नीट्यूड। डायरेक्शन मतलब एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट में जो डायरेक्शन होती है वो क्या हो गई आपकी direction. Distance is always positive. Distance क्या होती है, ऑलवेज पॉजिटिव, बट जो displacement is negative, positive और जीरो। जो आपकी displacement है वो क्या हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है और जीरो भी हो सकती है। ठीक है, अब देखो distance is always positive, never no, never negative and zero. Negative और जीरो कभी भी नहीं हो सकती, लेकिन जो आपकी displacement होती है वो पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो हो सकती है। जो distance होती है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, पाथ के ऊपर डिपेंड करती है। लेकिन जो आपकी displacement होती है वो इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के ऊपर डिपेंड करती है। वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन के ऊपर डिपेंड क्यों करती है, देखो क्योंकि ये कि जो आपका displacement होता है उसकी डेफिनेशन क्या होती है, it is defined as the shortest path covered by the object. Shortest path covered, जो शॉर्टेस्ट पाथ कवर्ड हो रहा है ऑब्जेक्ट के द्वारा, वो क्या होता है आपका displacement. मतलब इसका ये किसके ऊपर, पाथ के ऊपर तो डिपेंड नहीं करती, तो पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करेगी तो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन। और जो आपका distance होता है वो डिपेंड किसके ऊपर करता है, पाथ के ऊपर।
क्यों करता है? Because जो आपका distance होता है उसकी डेफिनेशन क्या होती है आपके पास? It is the actual path covered by the object. इसके बाद आता है आपका इक्वेशन ऑफ मोशन। देखो इक्वेशन ऑफ मोशन आपके कितने टाइप्स की होती हैं? थ्री टाइप्स की होती हैं, ठीक है। एक होता है आपका जो फर्स्ट इक्वेशन होती है वो होती है v is equal to U plus A T, ठीक है। इसमें v क्या होती है आपकी? V होती है वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी आपके पास। और u क्या होता है इसमें? U होता है आपके पास जो इनिशियल वेलोसिटी होती है वो। A क्या होता है? A होता है आपके पास एक्सेलरेशन। T क्या होता है? टाइम। जो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन होती है वो क्या होती है? V is equal to U plus A T. जो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन होती है आपके पास वो क्या होती है? S is equal to U T plus half A T square. S किसको रिप्रेजेंट करते हैं? S से आप displacement को रिप्रेजेंट करते हैं। U क्या होता है? इनिशियल टाइम, इनिशियल आपकी वेलोसिटी होती है। T क्या होता है आपके पास? टाइम। A क्या होता है? एक्सेलरेशन। T क्या होता है आपके पास? टाइम। जो सेकंड मोशन ऑफ इक्वेशन होती है वो क्या होती है आपको आपके पास? S is equal to U T plus half A T square. जो आपके पास थर्ड मोशन ऑफ इक्वेशन होती है वो क्या होती है? V square minus U square is equal to two A S. V हो गया वो क्या हो गया आपके पास? आपके पास जो फाइनल वेलोसिटी है वो। U क्या हो गया आपके पास? जो इनिशियल वेलोसिटी है वो। A क्या हो गया आपके पास? एक्सेलरेशन। और S क्या हो गया आपके पास? displacement. जो आपके पास मोशन ऑफ इक्वेशन होती है वो कितनी होती है? थ्री होती है। First v is equal to U plus A T. जो सेकंड इक्वेशन होती है वो क्या होती है? S is equal to U T plus half A T square, ठीक है। जो थर्ड होती है वो क्या होती है? V square minus U square is equal to two A S. इनमें जो टर्म यूज हो रही है वो कौन कौन सी? एक तो फाइनल वेलोसिटी, एक इनिशियल वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, टाइम, ठीक है। ये क्या हो रही है इनमें मोशन ऑफ इक्वेशन में टर्म यूज।